दोस्तों अगर आपके पास सो से भी ज्यादा फोटोस हैं और उन सब का आपको चाहिए कि बिल्कुल वाइट बैग्राउंड आए बिना फोटोशॉप यूज़ करें तो है ना मुश्किल वाली बात तो चलिए इसी मुश्किल को आसान करते हैं अपने इस टुटोरियल में अल्राइट यह अपना सेट अपा गया एक लाइट है जो कि प्रोड़क्ट के राइट साइड पे है प्रोड़क्ट अपना यहां है पीछे मैंने एक वाइट पेपर लगा दिया है आप कोई भी चाहर्ट पेपर यूज़ कर सकते हैं इसके जए और जो नीचे बेस है उसके इसके लिए मैं यूज़ कर रहा हूं यह एक्रिलिक का शीट यह एक प्लास्टिक की तरह होता है जो आपको बड़ा अच्छा रिफ्लेक्शन देगा यह कुछ इस तरह से अपना सेट अप है यहां पर प्रोड़क्ट है यह अपना कैमरा आ गया और यह अपनी लाइट आग अपने लाइट प्रोड़क्शन आ रहा है उसको अम लोग अपने बैक्ग्राउंड के लिए काम करते हैं इसको उम लोग वाइट कैसे कर सकते हैं अब इसको बिलकुल वाइट करने के लिए इसको हम लोगों को ओवर एक्सपोज करना पड़ेगा तो एक लाइट इसमें यह वाली लाइट सिर्फ रिफ्लेक्टर के साथ है इसमें कोई अटैश्मेंट नहीं है चलिए एक शॉट लेते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं बिलकुल अपना बैक्ग्राउंड वाइट हो गया है अगर आपको लगता है कि आपका प्रोड़क्ट का बैक्राउंड बिलक इसके राइट से डार्क हो रहा है एक कॉमर्स के शॉट के लिए आपको बहुत ज्यादा शैडव प्ले नहीं करना है बिलकुल फ्लाइट लाइटिंग चाहिए तो उसके लिए चलिए एक लाइट और आड करते हैं यह दूसरा लाइट मैंने आड कर दिया प्रोड़क्ट क के शॉट लेके देखते हैं दूसरा प्रोड़क्ट देखे बिना किसी एजस्ट्मेंट के बिलकुल सही आ गया है यह वाला जो प्रोड़क्ट है यह थोड़ा लाइटर टोन में बागी जो दो प्रोड़क्ट शूट किये तो उस हिसाब से लाइटिंग इसके लिए हम करना पड़ेगा देट सिट चलिये शॉट लेते हैं नेक्स प्रोड़क्ट चेंज करते हैं चलिये एक शॉट लेते हैं बिलकुल सही है यह जो अपना प्रोड़क्ट है थोड़ा से चॉड़ा ज्यादा है हो सकते हैं अपना बैक्राउंड कम पड़े अगर आपको ऐसा है तो आप थोड़ा चॉड़ा बैक्राउंड कर दीजे बस चलिये शॉट लेते हैं यह वाला जो प्रोड़क्ट था इसमें काफी रिफ्लेक्शन आरा था आपने देखा होगा इस तरफ से तो चलिये उसके लिए इसको दुबारा शूट करते हैं ट्रेसिंग पेपर के साथ अब लाइच के आगे यह वाला ट्रेसिंग पेपर लगा दूंगा उससे अपना र जाएगा जो इतना जादा रिफ्लेक्शन आ रहा था काफी रिडियूस हो गया अब अगर आपको चाहिए तो जो दूसरी साइट का रिफ्लेक्शन आ रहा था आप दूसरी लाइट के आगे भी एक प्रेसिंग पेपर लगा दीजिए और वो रिफ्लेक्शन बिल्कुल ही तो यह था अपना सेटप बिना फोटोशॉप यूज के बिलकुल वाइट बैग्राउंड के साथ एक नीट इन क्लीन प्रोड़क्ट शॉट आश्यकरता हूं आपको यह चैप्टर अच्छा लगा होगा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू बीरे ठाइब कल्वा करता हैं करूश करता हूं आपको में आपको यू सूने का वाइब कर्या भूले बैश्छंवा ना में का इने घło हुआ हूं करता हैं फो यह शो रागाष भ्यूता बीर है हूआ अन आपको